नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हम सब को पता है, पिछला लगवग देड़ साल हम सभी के लिए बहुत ही जादा मुश्किलों से भरा हुआ और बहुत ही बिशम परिस्तियों से भरा हुआ रहा हमने इस समय में अपने कई अपनों को खोया और हमारे आफपास बहुत सारे लोग बहुत ही मुसीबतों को जिलते हुए दिखाई दिये पिछले एक साल में हम एक नए तरह की जीवन के अंदर उता रहे हमारे जीवन की पूरी शैली बदल गई हम सामाजिक दूरियों के साथ रहना सीख गए हमने अपने जीने के तरीके को पूरी तरह से बदल लिया समाज ये पूरा विश्व हमारा राफ्ट पिछले डेड़ साल से इस महामारी से लड़ रहा है और अगर इश्वर न चाहा तो हम जल्द ही इस महामारी के उपर भी काबू पा लेंगे दोस्तों IC Group of Education लगा तार पिछले डेड़ सालों से समाज के साथ खड़ा रहा है जब पहला लॉकडाउन हुआ था तो हमारी टीम ने मैदान में उतर कर रोडों पर जो भूंके लोग थे जिनके पास रहने के लिए घर नहीं था खाने के लिए खाना नहीं था और जो प्रवासी मजदूर दूर से अपने घर जा रहे थे उनको शेल्टर दिया उनको खाने की विवस्था करी उनके रहने की विवस्था करी और जब दूसरी लहर में केस बहुत बढ़ने लगे तो हमारी टीम ने मैदान में उतर कर खुद टेस्टिंग करना सीखा और कोरोना पॉजिटिव मरीचों का टेस्ट किया उन्हें आइसोलेशन सेंटर तक क्वारिटीन सें हैं और इस समाज के दुख हमारे अपने हैं इसलिए हमने आइसी गूरूप ओफ एजुकेशन में ये तय किया कि पिछले एक साल में इस महामारी की बज़े से जिनभी बच्चों के माता या पिता उनमें से कोई भी एक उन्हें छोड़ कर चले गए हैं उन्हें हम आइसी ग पढ़ाई को जारी रख सकते हैं दोस्तों ये समय बहुत तिकट हैं ये इस्तिती बहुत कठे हैं लेकिन आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए हम सभी इस महामारी से जरूर पार पाएंगे हम सभी को सरकार के बताई हुए दिशाओं और निज़ेसों का पालिंग करना होग तो दोस्तों IC Group of Education हमेशा आपके साथ है अगर आपको इसके अलावा भी किसी भी परिस्तिती में किसी भी मदब की ज़वत होती है तो हमारे help line number नीचे दिये हुए हैं आप इस पर निसंग कोच कभी भी call कर सकते हैं कभी भी phone कर सकते हैं हमारे volunteers आपकी help करेंगे आप कहीं प हमारे help line numbers का आप यूज कर सकते हैं हम उसमें आपकी फूरी मदद करेंगे कि अगर आपको vaccine नहीं रख पा रही है तो जल्दी से जल्दी आप कैसे vaccine लगवा सकते हैं या निकटबरती जो भी vaccination का center होगा बहां पर आपके लिए कैसे एक slot book करवाया जा सकता है तो दोस्तों य और अपने देश के साथ खड़े होने का है तो आए कंदे से कंधा मिला कर हम अपने देश के साथ खड़े होते हैं और इस महामारी पर पार पाकर इस दुनिया को दिखाते हैं कि भारत का जजवा अभी मरा नहीं है भारत का जजवा जिन्दा है और कोरोना जिसी महामारी से ह इपका राइ